हेलो दोस्तों, वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो आज हम बात करेंगे CPL 2022 के बारे में, यानी कि caribbean premier league 2022 जो खेली जाएगी 1 सितंबर 2022 से 1 अक्टूबर 2022 तक, यानी पूरे एक महीने तक ये सीरीज चलेगी। इसमें टोटल जो मैच खेले जाएंगे वो खेले जाएंगे 34 और जो इसका टाइम रहेगा भारतीय समयानुसार वो रहेगा सुबह साढ़े चार बजे और शाम को साढ़े सात बजे, यानी कि कुछ मैच जो खेले जाएंगे सुबह साढ़े चार बजे खेले जाएंगे, कुछ मैच शाम को साढ़े सात बजे खेले जाएंगे। टोटल टीम जो रहेंगी इसमें वो टोटल टीम रहेंगी छः। अब हम आगे बताएंगे आपकी कौन-कौन सी छः टीमें हैं। और वेन्यू यानी कि जो स्टेडियम ग्राउंड रहेंगे वो भी रहेंगे चार, वो अलग चार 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 ग्राउंडों पर, अलग चार मैदानों पर ये सीरीज पूरी खेली जाएगी। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ कि हमारा Whatsapp नंबर आपकी स्क्रीन पर है eight four four seven nine three five three nine seven, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे। इस लीग, ये पूरी लीग हमारी कराई जाएगी टेलीग्राम पर और Whatsapp पर। तो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। हम आपको क्या क्या करवाएंगे इसमें, हम आपको इसमें करवाएंगे विनिंग टीम, ठीक है ना, और किस तरीके से आपको एंट्री करनी है एंड ऑल सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो ये वीडियो बनाई गई है आपकी जानकारी के लिए बनाई गई है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको जानकारी मिलेगी, कौन कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम बुकी है, कौन सी पंटर है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप करे। 10-12 मिनट की वीडियो है, कोई भी स्किप नहीं करेगा, लास्ट तक देखेंगे। और वीडियो अच्छी लगेगी लास्ट में तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे। बाकी Whatsapp और टेलीग्राम की डिटेल आपके सामने स्क्रीन पर है, आप इसे नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और किसी को टेलीग्राम का लिंक ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके, तो डायरेक्टली आप Whatsapp पर मैसेज करके भी आप हमसे टेलीग्राम का लिंक ले सकते हैं। और बहुत सारे फेक चैनल हमारे नाम से टेलीग्राम पर बने हुए हैं, तो उनसे सावधान रहना, बच के रहना, इसलिए हमसे ही डायरेक्टली लिंक लेके आप ज्वाइन होना। तो एक बार टीम की तरफ नज़र डाल लेते हैं कि टोटल जो टीम है वो छः टीम है। पहली टीम है इसमें ट्रिनबागो नाइट राइडर्स, जिसके कप्तान है किलन पोलार्ड। दूसरी है बारबाडोस रॉयल्स, इसके कप्तान है डेविड मिलर। तीसरी टीम है Saint Kitts and Nevis Patriots, इसके हैं कप्तान है डॉन ब्रावो। नंबर चार पर है गुयाना अमेजॉन वॉरियर्स, इसके कप्तान है सिमरन हैटमेयर। नंबर पाँच पर है जमाइका तलावा, इसके हैं रोवमैन पॉवेल। और नंबर छः पर हमारी टीम है सेंट लूसिया किंग्स, इसके कप्तान है फैफ डुप्लेसिस। तो इस बार टीमों में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, कुछ खिलाड़ी इधर से इधर गए हैं, इधर से इधर हुए हैं। जैसे कि गुयाना अमेजॉन में पहले थे आ, कप्तान इसके आ, क्या था आ, सिमरन हेटमेयर के साथ ये नहीं थे, दूसरे थे कोई इसके कप्तान, ठीक है ना, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है अभी। और बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हुई हैं, तो अभी आगे एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले की प्लेयर्स के बारे में देख लेते हैं कि की प्लेयर्स क्या क्या कहते हैं। तो सबसे पहले बारबाडोस रॉयल्स के जो की प्लेयर्स रहेंगे इस बार, वो रहेंगे Quinton de Kock, David Miller, Jason Holder, Azam Khan, Mujeeb ur Rahman, ये पांच हैं, ठीक है। देखो डेविड मिलर डी और डी कॉक अभी आए हैं इस बार खेलने, तो ये सीरीज मतलब बहुत अच्छी होने वाली है क्योंकि एक संतुलित टीम बनाई गई है।
अब इसी तरह दूसरी टीम पर देखते हैं सेंट लूसिया किंग। इसमें पांच जो की प्लेयर्स रहेंगे वो रहेंगे Faf du Plessis, Roston Chase, Alzarri Joseph, Tim David, David Wiese. अब आगे चलते हैं तो ट्रिवागो नाइट राइडर्स की तरफ देखते हैं। किरण पोलार्ड हैं, आंद्रे रसेल हैं, सुनील नारायण हैं, कॉलिन मुनरो हैं, महेश तीक्ष्णा हैं जो बॉलर हैं। तो भाई बहुत अच्छी टीम है ये और सबसे मजबूत टीमों में से एक टीम है ट्रिवागो नाइट राइडर्स। अब नंबर चार की तरफ चलते हैं गुयाना अमेजॉन वॉरियर्स। इसमें सिमरन हैटमेयर हैं, कॉलिन इंग्राम हैं, ऑर्डियन स्मिथ हैं, रोमियो सेफर्ड हैं, साकिब अल हसन है। तो ये टीम भी अच्छी है। अब आगे चलते हैं जमाइका तलावा की तरफ देख लेते हैं एक बार नज़र डाल के। रोमन पॉवेल हैं, फेबियन एलन हैं, इमाद वसीम हैं, ब्रांडन किंग हैं, केनार लुइस हैं। तो ये टीम भी एक सही टीम है। और सेंट किट्स एंड पेट्रियट्स, ये टीम बहुत अच्छी टीम है, मजबूत टीम है। इवन लुइस हैं इसमें, आंद्रे फ्लेचर हैं, वहिंदू हसरंगा हैं और सरफेन रदरफोर्ड हैं, डोमिनिक ट्रैक्स हैं। तो ये टीम भी बहुत अच्छी है। तो इस प्रकार मैंने सारे खिलाड़ियों के नाम नहीं बताए हैं, टोटल छः जो टीम्स हैं उनके सिर्फ की प्लेयर्स यानी कि पाँच पाँच प्लेयर्स के आपको नाम बताए हैं, जिससे कि आपको ये पता चल जाए कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग कितनी है और किस लेवल तक है। अब आगे चलते हैं, एक बार देख लेते हैं वेन्यू की तरफ नजर डालते हैं। वेन्यू क्या कहते हैं, देखो वेन्यू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है क्योंकि ग्राउंड PITCH REPORT आप जानते हैं बहुत फ़र्क डालती है मैच के किसी भी निर्णय पर। तो सबसे पहला है वार्नर पार्क सेंट किट्स में है, इसमें टोटल सात मैच खेले जाएंगे, यानी एक से लेके मैच नंबर सात तक इसी ग्राउंड पर खेले जाएंगे। अब इस ग्राउंड की बात करें तो ये बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है, यानी बैटिंग को मदद मिलती है इस ग्राउंड पर और यहाँ पर आप हाई स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर सकते हो। और जो टीम बैटिंग सेकंड नंबर पे करती है चेस, उसे थोड़ा बेनिफिट मिलता है मोस्टली। तो यहाँ पर आप देखोगे कि मोस्टली टीम टॉस जीतकर बॉलिंग चुनना चाहेंगी। अब बात करते हैं दूसरे वेन्यू की, वो है डैरन सैमी सेंट लूसिया में। इसमें टोटल आठ मैच खेले जाएंगे, यानी मैच नंबर आठ से लेकर आगे पंद्रह तक यहाँ पर खेले जाएंगे। तो इस ग्राउंड के बारे में बात करें तो ये लॉट ऑफ सपोर्ट करता है फॉर स्पिन बॉलर्स, यानी यहाँ आपको स्पिन देखने को मिलेगी। Slow and slow scoring nature of surface, यानी कि बहुत ज़्यादा स्लो, कभी लो स्लो स्कोरिंग रहता है, मतलब कि यहाँ पर ज़्यादा बहुत हाईएस्ट स्कोर आपको देखने को नहीं मिलेगा। Slightly better record for the team batting second, यानी कि यहाँ पर जो बैटिंग को सपोर्ट करता है, जो सेकंड बैट कर रही है बाद में, वो टीम को थोड़ा बेनिफिट मिल जाता है, क्योंकि उन्हें एक स्कोर पता होता है कि हाँ भाई बीस ओवर में एक सौ पचास है, एक सौ पचपन है, कितना स्कोर है, टारगेट हमें मिल चुका होता है। हाई स्कोरिंग गेम होती नहीं है, तो वैसे भी चांसेस होते हैं कि जो सेकंड बैट टीम होगी वो आपको लो लगना पसंद रहती है। अब बात करते हैं तीसरे वेन्यू की, क्वीन पार्क्स ओवल ट्रिनिडाड में है, इसमें आठ मैच खेले जाएंगे, ठीक है, पंद्रह से लेकर तेईस तक यहाँ पर खेले जाएंगे। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं एक बार। ये जो ग्राउंड है बॉलर एंजॉय करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना, सरफेस बॉलर को पसंद करता है, ट्रैकी सरफेस है, यानी जो फास्ट बॉलर हैं और स्पिन है दोनों को ही मदद मिलती है यहाँ पर, यानी गेंद फंस के आती है। इवन कंटेस्ट जो रहेगा बैट एंड बॉल का एस्पेक्ट अच्छा रहेगा, ठीक है ना। और जो मिडिल ऑर्डर जो रहता है, जिसकी भी मिडिल ऑर्डर अच्छी है वो टीम यहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस करेगी और जो अच्छा स्पिन को खेलती होगी। तो इस तरीके से ये तीनों ग्राउंड का मैंने आपको PITCH REPORT बता दिया है। चौथे की बात करते हैं, वो है आपका प्रोविडेंस स्टेडियम गुआना। इसमें आपके टोटल 11 मैच खेले जाएंगे, 7 मैच लीग वाले, बाकी 4 मैच क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल और फाइनल। तो टोटल 11 मैच इस ग्राउंड पर खेले जाएंगे गुआना में। इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। ये भी देखो स्लो सरफेस रहेगा for batters and major assistant to the spinners, यानी स्पिन और जो बैटिंग के लिए स्पिन को मदद मिलेगी यहाँ पर, और बैटिंग जो रहेगी वो थोड़ी स्लो रहेगी। बॉलिंग जो रहेगा it will be better to the more advantage choice, यानी कि बॉलिंग करना चाहेगी जो भी टीम होगी वहाँ भी आ, पहले बैटिंग करना चाहेगी। तो यहाँ आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि जो भी ग्राउंड है, सिर्फ एक ग्राउंड को छोड़कर बाकी सब ऐसे हैं जहाँ पर आपको बैट और बॉल की बहुत अच्छी फाइट देखने को मिलेगी। एक एक ग्राउंड है जो पहला मैंने बताया था जिसमें हाई स्कोरिंग स्कोर आपको मिल सकता है। तो ये तो हो गई इसके वेन्यू की और क्रिकेट ग्राउंड की चारों की PITCH REPORT किस तरीके का है, कैसा है। अब आगे चलते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कौन सी टीम पंटर टीम है, कौन सी टीम बुकी टीम है, कौन सी टीम एवरेज है। देखो टोटल 6 टीम है, तो इसमें मैंने कैटेगरी बनाई है, 3 कैटेगरी है। पहली पंटर टीम। तो वो पंटर टीम क्या होती है मैं कई बार बता चुका हूँ। पंटर टीम वो टीम होती है अगर किसी टीम के साथ पंटर जुड़ा हुआ है, खेल रहा है और उस टीम को पकड़ के चल रहा है तो वो प्रॉफिट में निकलेगा। तो वो होती है पंटर टीम जो पंटर को प्रॉफिट दिलवाती है। तो पहली टीम है ट्रिवांगो नाइट राइडर्स, बहुत मजबूत टीम है। दूसरी है Saint Kitts and Nevis Patriots, ये भी बहुत अच्छी टीम है, मजबूत टीम है। और तीसरी है बारबाडोस रॉयल्स। तो इन तीनों टीमें ये पंटर फ्रैंकली हैं, ठीक है। आप इन तीनों को टीम को पकड़ कर खेल सकते हैं, या आपको निराश नहीं करेंगी। अब बात जानते हैं बुकी टीम के बारे में। बुकी टीम सेंट लूसिया किंग और जमाइका तलाबा। तो वो बुकी टीम वो टीम होती है जो हारेगी तब भी आप ज़्यादा नहीं जीत पाओगे और जीतेगी तब भी नहीं जीत पाओगे, यानी मोस्ट ऑफ टाइम, यानी 10 में से 9 मैचों में, 8 मैचों में वो बुकी का ही प्रॉफिट करवाती है। ऐसी टीम को बुकी टीम कहते हैं। तो सेंट लूसिया और जमाइका तलावा ये टीमें हैं, इनसे थोड़ा आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं एवरेज टीम। देखो एवरेज टीम वो होती है जो 50-50% आपकी एक्यूरेसी देती है, यानी 6 मैच खेल रही है पूरी सीरीज में तो 3 मैच हारेगी, 3 जीतेगी, समथिंग इस तरह से उसकी परफॉर्मेंस रहती है। तो वो टीम है हमारी गुआना अमेजॉन वॉरियर्स। तो ये एक एवरेज टीम है, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से मैंने एनालाइज किया है टीमों को, ये आप देख लें, इसमें काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। अब सबसे ज़रूरी लास्ट में आ जाइए कि वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि जो भी नेक्स्ट वीडियो आती है उसमें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और विनिंग टीम आपको Whatsapp और टेलीग्राम पर मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है हमने। और किसी को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है टेलीग्राम का लिंक, तो आप हमें डायरेक्टली Whatsapp पर मैसेज करके भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे हमारा नंबर है, eight four four seven nine three five three nine seven. तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।